कि हाई एवरीवन वेलकम बेक टो माई चैनल मेरा नाम त्रेटी वाली वालाद मैं आपको बताओंगी कि एगर आपकी स्किन पे ब्लीज सूट नहीं करती है तो आप कैसे करोगे तो मेरे स्किन पे भी ब्लीज सूट नहीं करती है चैनल शब्सक्राइब कर तो प्लीज करती है तो चलो कैसे करने हैं अगर आपकी स्किन सीख्ड़ण के लयुको अगर शूट नहीं कर देत उनको कैसे करेंगे और कितना की कैसे ग्लो आएगा उन लोगों को और बिना कोई साइड इफेक्ट के तो वीडियो होने वाली काफी जदा है चैनल पर नहीं हो सब्सक्राइब करके साथ मेरे के बैले को प्रेश जरूर कर लेना ताकि इसी तरीकी की हेल्फुल वीडियो आप लोगों से मिसना हो तो चलिए अगर आप भी ब्लीज कराने से डरते हो और आपको चाहिए ग्लोब अपकी स्कीन सेंस्टीव है और ब्लीज कराने में डर लगता है इस वजह से आप नहीं कदार पाते हो तो यह वीडियो पिल्कुल आपके लिए है जादा जादा चलिए करते हैं क्योंकि वीडियो काफी जदा है प्लीज वीडियो को लाइक किजिएगा क्योंकि आपके एक लाइक से पहुद जादा मॉटिविशन मिलती है जिसके बचे लोग और पी अच्छी और इंट्रेस्टिंग वीडियो आप लोग के लिए लेकर आ आपको स्कूंबल जाएगा इसमें फोल जो है स्टैप उनको मिक्स करके आपस में आपको मसाज क्रीम के साथ मिलाना है एंटी टैन पैक है और लास्ट में आपको मिलेगा और प्री मॉस्राइजिंग जैल जिसे आपी स्कीन काफी ग्लो करेंगे तो सबसे पहला छो है वो एक नंबर फिर की सिंग्यकंव कर्णा करते कि और की स्कीन बेना तो हो शिघ् Deutsch हो सकता है कि आपको साइड इफक्ट हो जाए आप細़ी तो आप विना भी बीच आप लने चाने से पहले प्लीच को तैयार कर के क्यूं कि बीच इसको अगर आप तयार करके बना के दो मिनिट छोड़ देते हूं तो अपना वर्क और भी अच्छे से करता है तो सबसे पहली बात अगर आपकी स्कीन पर सेंस्टिव है कोई भी ब्लीच सूट नहीं करती तो सबसे पहले आप यह वाला ब्लीच ले लिजे और सी प्रो कोई भ करना चाहते हूं तो उसके लिए भी बताने वाली हूं तो वीडियो एंट तक वाच कीजेगा चलिए सबसे पहले मैं इसको ने ले रही हूं कि मैं अब ब्लीच मैंने लिया है इसको इस गाच के बावल में निकाल ले रही हूं कि मैं ने कुछ सबसे पहली बात आपको एक्टिवेटर बहुत कम मात्रा में लेनी है क्योंकि जैसे आपकी नॉर्मल होती तो यह बरतास कर लेंदा लेकिन अगर सेंस्टिव स्कीन है या फिर आपके स्कीन पर ब्लीच सूटी नहीं करती तो आपको एक्टिवेटर तो चल जाता हमने यहां पर यहां पर रेडी कर रही है अगर आपको इनॉर्मल ब्लीच लेने हो तो उसमें भी आपको एक्टिवेटर बहुत कम लेना है तो इसमें तो आप जादा भी लेलों के चलेगा क्योंकि यह औक सी है स्पेस्ली इस ड्राइ स्किन के लिए बनाया गया है तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेरी हुमें तो यह हमादा ब्लीच रेडी हो गया तो इस चीज का ध्यान रखिए कोई भी ब्लीच कर दे हो संस्टी स्किन वाले है तो एक्टिवेटर थोड़ा कम मातरा में ले लिए तो उ हम लोग सटम केते हैं कंजीग मिल करना है तो गुलाब जल्द को अच्छे से स्प्रे कर लिया है अब आपकी के सिकिन को अर्भी अच्छा बनाने लिए आपको थोड़ा सा ग्लिसरीन लेना है इस तरीके से और ग्लिसरीन को पूरे फेस पर लगा लेना है इससे क्या होगा कि जितना भी डर्ट वाट होगा अच्छे से क्लीन हो जाएगा निकल जाएगा इसली और हमने जो एक नमर वाला रखा था इसमें मैंने अल्रेडी दो आद इसका जिनको दाग धब्बे हैं बहुत तो अगर आप उनको कर रहे हो तो यही बादा फेशल चलेगा उनको कम से कम आपको पांस मिनिट तक मसाज करना है गर्दन को भी बिल्कुल नहीं छोड़ना है तो इस तरीके से आपको पूरे फेस पर मसाज करना है क्लिंजिंग मिल्क से बिलीच अपलाई करने से पहले लिंगे निकाल देते हैं करना है कि कभी भी मसाज करते हो तो हमें साथ ऊपर की तरफ मसाज करना है ऐसे नहीं करना है इस तरीके होगा लाइन्स और एजिंग ज़ल्दी रिखने लग जाएंगों कि आइस पर आपको दिंग फिंगर से इस तरीके से मसाज करना है कि व्यूटी पालो को से रेटरिड बहुत सारी वीडियो ऐसी वीडियो ने चैनल के अपलोड हैं तो आप जाकर चेक कर सकते हूं कि यहां पर आपको बिल्कुल मसाज करना होता है यहां पर प्रैसर प्वाइंट होता है जो दबने की वरसे मारे आइस में जितनी प्रब्लम होती है वह कम होती है दोज पर इस तरीके से कुछ कि हमारे नोज पर यादा से ब्लैकेट राते हैं ज्यादा मसाज करना है यहां पर और नोज पर ज्यादा ब्लैकेट राते हैं कराने में ज्यादा रिलक्स मिलता है इंगता पादला नहीं जाना चाहते हो तो घर पे इस तरीके से कर सकते हैं तो अगर मैं इसको मसाज करके पुरा दिखाऊंगे तो वीडियो बहुत लंब्य जाएगे तो पांच मेंटर में इसको मसाज कर लेती फिर मिलता है तो इस तरीके से आने क्लिंजिंग मिल्क कर लिया है और अच्छे से रीमूव कर लिया तो पानी अब हम लोग अप्लाई करेंगे अपना बनाया हुआ ब्लीश पूरे दस साल के बाद मैं ब्लीश कर रही हूं तो चलिए अप्लाई करते हैं क्या होता है क्योंकि मैंने 10 साल पहले किया था तो मेरे स्किन पर काफी रैडनेस हो गई थी और पादर वाली बीडर देई तो उस क्योंकि स्किन बहुत साली साली से लग रही है अब चाहों तो हाथों से भी यूज करश रखते हो कि अगर आप इसके इंस्टीव है थोड़ा बहुत ब्रीच का लगना नॉर्मल है तो इससे घब्राने की या ड़ने की बात नहीं है कि जल रहा है फेस लेकिन बहुत जादा लगी तो आप साफ कर देजेगा उसको तुरंट तो थोड़ा साज का देन से क्यों होता है कि इसका जो वर्क होता है वह अच्छे से कर पाता है तो मैं कस्ट्मेर के भी ऐसे यह अपलाई रहती हो और तुछन जल्दी से जैसे आपके आई ग्रूप लगा हो मेरी आइज रही लाइट है इस पर वर्क ना कर रही है अपना त तो जल्दी से इसको रिमूब करतीजिए वह इस तरीके से हैं तो आई ग्रूप से हटा दे रहा है ध्यान से जहां भी आप नहीं चाहते हो कि आपका ब्लीच चड़े ब्लीच काम क्या होता है ब्लीच का काम होता है आपके फेशेल लेयर को आपके स्किन के कलर कि से मैच करन लेकिन करने से शिर्फ आपका स्किन के कलर से मैच हो जाता है एक-दो सेट तक आपका कलर लाइट तक लिखता है लेकिन हमेशा नहीं कराने से लिए कराने में कम्सेद्स आपको में तो चाहिए अगर आपकी स्कीन नौर्मल है तो आप एक मंद में एक बार आपको जली जली नहीं करा चाहिए जैसे कि आप मसाज पेश्यल पर 15 दिन पर करा सकते हो लेकिन आपको टाइमिंग देना चाहिए और स्कीन एक्ष्ट्र अच्ट्र सेंस्टीव है तो आप 6 मगने पानी लिया है इसको अच्छे से निचोड लेना है पानी को और गर्दन से रिभूब करना स्टार्ट करेंगे इस तरीके से पूरे फेट को क्लीर करेंगे कि अच्छा ग्लू दिख रहा है मुझे फेट से आइसे आप लोग को भी फील हो रहा होगा तो इस तरीके से अगर आपकी सेंस्टिक स्कीन है तो आप ब्लीच कर सकते हो और ब्लीच करने एक बार आपको कुछ भी नहीं लगाना है कम से कम चौवीज गंटे सक अप सिंबल रोज वाटर या पिर नॉर्मल पानी से वह आलो वाला पानी होता है उससे फेट को क्लीन कर सकते हैं इस तरीके से रोज वाटर लगा लिया है अब आप टावल से इसके बाद क्या होता है ब्लैकेट वगड़ा होती है वह फूल जाती है तो इसको स्क्रब करके तुरंट की तुरंट निकाल सकते हो बटन मेरे घर गया तो मैं अभी आगे का वीडियो सूट नहीं कर पारी हूं नेक्स्ट वीडियो आगे का स्टैप जो आपको क्या ध्यान रखना है तो आयोग की वीडियो काफी है अच्छी लगी हो तो लाइक करें और वीडियो को जब चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिगा इस तरी कीवीडियो देशने के लिए काफी अच्छा फील है आपको साइंग भी दिख रहोगा थोड़ी देर के बा भर भर के विटामीन ए या फिर कोई मॉस्टराइजर फेस पर आपके टाइम सोते टाइम जिससे की जितना भी विलेज की वादे से आपके स्केन में प्रॉब्लम होगी वह ठीक हो जाएंगी और आपका स्केन ग्लोइंग और एंटी एजिंग फ्री रहेगा थेक्स पर वचिं कि लेक्स पीजर आपके स्केन